मुजफ्फरनगर लोकसभा सीट से चुनाव हारे बीजेपी प्रत्याशी संजीव बालियान ने हार का ठीकरा अपनी ही पार्टी के फायर ब्रांड नेता पूर्व विधायक ठाकुर संगीत सोम पर फोड़ा तो वेस्ट यूपी की राजनीति एकाएक गर्मा गई। बालियान ने सोम पर सियासी वार करते हुए उनके लिए शिखंडी और जयचंद जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया, जिस पर पलटवार में ठाकुर संगीत सोम भी पीछे नहीं रहे। उन्होंने भी मीडिया के सामने बालियान पर जमकर भड़ास निकाली। आपको बता दें कि सरधना के विधायक रहे संगीत सोम ने इस दौरान एक प्रेस नोट मीडिया को दिया था, जिसमें पूर्व मंत्री संजीव बालियान पर संगीन आरोप संगीत सोम ने लगाए थे, जिसमें संजीव बालियान के अकूत संपत्ति अर्जित करने, भ्रष्टाचार में लिप्त होने, ऑस्ट्रेलिया में जमीन खरीदने, हरियाणा में हुए पूर्व विधायक नफे सिंह हत्याकांड में आरोपियों को संरक्षण देने समेत करीब 20 आरोप हैं। प्रेस नोट की खास बात यह है कि इस पर पूर्व विधायक संगीत सोम का नाम लिखा है। लेकिन इस मामले में अब नया मोड़ आ गया है। गुड़गांव के रहने वाले संजीव सहरावत नाम के व्यक्ति ने सोशल मीडिया पर अपना बयान जारी किया है। इस बयान में संजीव ने कहा कि पूर्व विधायक संगीत सोम ने पूर्व मंत्री संजीव बालियान पर जो आरोप लगाए हैं वो सब बातें फर्जी हैं। उन्होंने ऐसा कोई काम नहीं किया है। इस पत्र से उनकी समाज में बदनामी हुई है, जिसके चलते उन्होंने संगीत सिंह सोम को 10 करोड़ रुपए की मानहानि का नोटिस भेजा है, जिसका सात दिनों में जवाब नहीं देने पर कानूनी कार्रवाई करने की बात कही है।
नमस्कार साथियों, मेरा नाम संजीव सहरावत है। एक दिन पहले संगीत सोम भूतपूर्व विधायक सरधना ने एक प्रेस वार्ता की, जिसमें एक लेटर हेड पर मेरे ऊपर कई तरह के मनगढ़ंत आरोप लगाए गए, जिसमें उन्होंने मेरा नाम का जिक्र करते हुए लिखा है कि मैंने डॉक्टर संजीव बाल्याण को ऑस्ट्रेलिया में जमीन खरीदवाई है और जिसमें यह भी लिखा है कि मैं उस जमीन में की खरीद में गवाह भी हूं। यह सभी आरोप फर्जी हैं और मेरा संजीव बाल्याण से इस तरह का कोई भी कृत्य ना मैंने किया है, ना मैंने ऐसा सोचा है। तथा ये जो लेटर हेड पर जो आरोप लगाए हैं ये सारे फर्जी हैं, जिससे समाज में मेरी बदनामी हुई है और मैंने संगीत सोम को 10 करोड़ रुपए का मानहानि का नोटिस भेजा है, जिसका वो सात दिन में जवाब देंगे, वरना मैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करूंगा।
संजीव सहरावत ने अपने इस वीडियो में कहा कि पूर्व विधायक संगीत सोम एक ड्राइवर हुआ करते थे, सिक्योरिटी गार्ड भी रहे हैं। उन्होंने गौकशी और हिमाचल में शराब व्यवसाय धन इकट्ठा किया है। लोगों पर झूठे मुकदमे कराकर धन अर्जित करने का काम किया और इसकी वो जांच जरूर कराएंगे। इस वीडियो और नोटिस के बाद से बीजेपी में राजनीति अब और गर्मा गई है और मामला बयानबाजी से आगे बढ़ चला है।
मुझे ज्ञात हुआ है कि ये जो विधायक जी हैं, ये किस तरह से इन्होंने इतना बड़ा साम्राज्य खड़ा किया। ये एक ड्राइवर होते थे, सिक्योरिटी गार्ड भी थे। इन्होंने किस तरह से गोकशी का अवैध धंधा करके और हिमाचल में शराब का व्यवसाय करके लोगों पर झूठे मुकदमे करके किस तरह से ये धन अर्जित किया है। मैं इनकी जांच करवाऊंगा और मैं ये चैलेंज करता हूं कि ये मेरी किसी भी तरह से जांच करवा लें। अगर मैं दोषी हूं तो कटघरे में खड़ा हूं, वरना इनको सरेआम माफी मांगनी पड़ेगी। धन्यवाद।
हालांकि इस मुद्दे पर पूर्व विधायक ठाकुर संगीत सोम फिलहाल कुछ बोलने को तैयार नहीं है, लेकिन उन्होंने मेरठ के लाल कुर्ती थाना पर एक तहरीर दी है, जिसमें बताया कि उनके घर पर चल रही प्रेस वार्ता के दौरान किसी व्यक्ति के द्वारा ये प्रेस नोट बांटे गए थे। पूर्व विधायक की इस तहरीर के बाद इस मुद्दे पर एसएसपी मेरठ का कहना है कि पूर्व विधायक के प्रार्थना पत्र पर जांच की जा रही है।
सर, संगीत सोम ने जो है लालपट्टी थाने में एक तहरीर दी है कि उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी ने गलत तरीके से प्रेस नोट बंटवाए हैं, जिसमें पूर्व मंत्री संजीव बालियान के खिलाफ कई आरोप हैं। तो सर, क्या ये पूरा मामला और किस तरीके से पुलिस उस पूरे में
थाना लालकुर्ती अंतर्गत एक प्रार्थना पत्र प्राप्त हुआ है, जिसके संबंध में जो बिंदु दिए गए हैं उसके बारे में जांच की जा रही है।
सर, पूर्व विधायक संगीत सोम द्वारा ये पत्र दिया गया।
हाँ, एक जो प्रार्थना पत्र भेजा गया उसके प्रार्थना पत्र में जो बिंदु अंकित है उसके बारे में एक जांच की जा रही है थाना लालकुर्ती के माध्यम से।
दरअसल वेस्ट यूपी से आने वाले बीजेपी के दोनों बड़े नेताओं के बीच बयानबाजी से शुरू हुई सियासी अदावत अब सड़क पर आ गई है, जिसमें आरोप प्रत्यारोप से आगे बढ़कर तीसरे आदमी की एंट्री भी हो गई और मामला पुलिस तक जा पहुंचा है, जिसकी जांच करने के बाद पुलिस कह रही है। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि पुलिस की जांच में क्या सामने आता है और ये सियासी लड़ाई अब क्या नया मोड़ लेती है। लेकिन फिलहाल पुलिस और तीसरे आदमी की एंट्री ने मामले को गर्मा दिया है। वहीं इस लड़ाई पर अब तक चुप रहने वाला बीजेपी आलाकमान क्या हस्तक्षेप करता है, उस पर भी सभी की निगाहें लगी हैं। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।